कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों और एक धमाकेदार वीडियो के साथ English Core का राइटिंग सेक्शन का Notice Writing और लेटर राइटिंग का एक धमाकेदार वीडियो आप लोगों के बीच लेकर आया हूं। दोस्तों ये वीडियो जो है सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों का कॉम्बिनेशन वीडियो होने वाला है, तो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा इस वीडियो को, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपका दो Notice Writing यानी तीन तीन मार्क्स का छह मार्क्स और तीन मार्क्स का एक लेटर राइटिंग यानी दस नंबर जो है इस वीडियो से कंप्लीट होने वाला है। और साथ ही अगर MCQ को मिला दें यानी इस वीडियो को देखने के बाद आपका पंद्रह मार्क्स कंप्लीट होने वाला है, जो कि आपके एग्जाम के मार्क्स को बढ़ाने के लिए और English Core में धमाकेदार रिजल्ट करने के लिए काफी ज्यादा जरूरी है। तो एक एनर्जी के साथ एकदम लग जाइए, टूट पड़िए एग्जाम के लिए और धमाकेदार रिजल्ट देने के लिए तैयार रहिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं Notice Writing. तो Notice Writing का आप दोस्तों इसमें आप लोगों को फॉर्मेट बताया जाएगा, टिप्स बताया जाएगा, एग्जाम्पल बताया जाएगा, जो इससे बाहर आपका एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो एक एक चीज को बारीकी से देखते चलिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप वीडियो पर नया है और English Core का आपको इस चैनल से हेल्प मिला है तो दबा के लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने हर एक व्हाट्सएप ग्रुप में, हर एक झारखंड के कोना कोना में सेंड कर दीजिए, भेज दीजिए, ताकि झारखंड का कोना कोना बच्चा अब English Core में जो है धमाकेदार रिजल्ट करे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों Notice Writing को बनाने से पहले Notice का जो है पूरा फॉर्मेट को अच्छे से समझना जरूरी है, क्योंकि अगर आप फॉर्मेट समझ गए तो एग्जाम में आसानी से दो दो Notice Writing को लिख सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम Notice को समझ लेते हैं। जो बच्चे वीडियो को पहले देख चुके हैं एक बार अच्छे से देख लीजिए, फिर से आपका एक दोबारा रिवीजन अच्छे से हो जाएगा। तो दोस्तों यहां पे देख सकते हैं क्या लिखा गया, Notice is a short piece of formal writing used by institution to announce an event and make public appeals. यानी दोस्तों क्या है, Notice औपचारिक लेखन का जो है एक छोटा सा फॉर्मेट या टुकड़ा है जिसका उपयोग संस्था द्वारा किसी कार्यक्रम की घोषणा करने और सार्वजनिक जो है अपील करने के लिए किया जाता है। इसको याद रखिएगा, ठीक है। दोस्तों मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि English Core का जो है आपका जो दो बुक है उसका कंप्लीट MCQ का 300 वाला जो है ऑल इन वन का सीरीज जो है अपलोड कर दिया गया है, उसको एक बार एग्जाम देने जाने से पहले जरूर देख के जाइएगा। दूसरा है कि आपको प्लेलिस्ट भी प्रोवाइड किया गया है जिसमें जितने भी चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है उसका सब्जेक्टिव और objective question chapter wise provide किया गया है, उसको भी देख लीजिए। उससे बाहर आपका एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आने वाला है। अगर आप लोग जो है 90 से प्लस यानी 95 प्लस स्कोर करना चाहते हैं जैसे पिछले साल के स्टूडेंट किए थे, तो एक बार जरूर आज रा, आज रात भर दिन भर में जब भी टाइम मिला आप एक बार जरूर देख लीजिएगा सभी को, ठीक है। चलिए देखते हैं पहला यहाँ पे क्या लिखा गया। अब आगे के पॉइंट्स को, आगे लिखा गया है A notice should contain all necessary details such as, क्या क्या Notice जो है कंटेन करता है, क्या क्या डिटेल्स सबसे पहले देख सकते हैं। सबसे पहले जब भी हम Notice लिखेंगे तो क्या लिखना जरूरी है, जो इंस्टीट्यूट का नाम दिया गया है, अगर स्कूल से जारी किया जा रहा है तो स्कूल का नाम, अगर कॉलेज से जारी किया जा रहा है तो कॉलेज का नाम, जिस विभाग से जारी किया जा रहा है उसका नाम जो होगा आपको लिखना है। और कैसे लिखना है, बोल्ड लेटर्स पे, यानी आपको कैपिटल लेटर में लिखना है। किस लेटर में लिखना है, कैपिटल यानी बड़े बड़े अक्षरों पर लिखना है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद एक लाइन गैप छोड़िएगा, उसके बाद लिखिएगा Notice। वो भी कैसे लिखिएगा, बड़े बड़े अक्षरों में। Notice को भी कैसे लिखेगा, बड़े बड़े अक्षरों में, N O T I C E, ठीक है। ये क्वेश्चन में पूछा भी जाएगा ऑब्जेक्टिव में, Notice को कैसे लिखा जाता है, तो हमेशा याद रखिएगा बोल्ड यानी कैपिटल लेटर्स पे। आगे देखिए क्या लिखा है, date of issue release of the notice in the left corner. आप, आपको जो डेट जब आप Notice जारी कर रहे हैं वो अपने बाएं तरफ, दाहिने नहीं बाएं तरफ में डेट को लिखिएगा, इस साइड में, ठीक है, इस साइड मत लिखिएगा डेट को। और डेट लिखने का क्या तरीका है वो भी मैं आगे बताने वाला हूं। आगे देखिए क्या लिखा है, उसके बाद जिस मैटर पर Notice जारी कर रहे हैं उसका आपको क्या देना, टाइटल, यानी सब्जेक्ट ऑफ the event, क्या चीज को लेकर आप जो है Notice जारी कर रहे हैं वो टाइटल ऊपर में बड़े बड़े अक्षरों में कैपिटल लेटर पे लिख दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद मेन चीज यहाँ पे स्टार्ट होता है बॉडी। उसमें आपको क्या क्या लिखना है, सबसे पहले कब प्रोग्राम हो रहा है, किस टाइम पे हो रहा है, किस कितना समय से कितना समय तक चलेगा, स्थान का नाम लिखना है, किस जगह पर वो प्रोग्राम होने वाला है, जैसे कॉलेज में होगा तो कॉलेज में किस जगह पे होगा, ठीक है। अगर वो क्वेश्चन में मेंशन किया है तो लिख दीजिएगा। अगर आप भी जानते हैं, जैसे कॉलेज में अधिकतर जो प्रोग्राम होता है वो आपका देखिएगा प्रोग्राम हॉल होता है, ऑडिटोरियम होता है, वहां पे होता है, ठीक है, तो वो लिख सकते हैं, ठीक है। और लास्ट पे लिखना है आपको क्या, ऑथराइज सिग्नेचर, यानी जिस जिसके थ्रू से Notice को जारी किया जा रहा है, जिस जो लोग के द्वारा Notice जारी किया जा रहा है उसका नाम और वो उसका क्या पद है वो लिखना है, ठीक है। चलिए आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे टेलीग्राम का आप लोग को लिंक दिख रहा है, इंस्टाग्राम का, यहाँ पे आप लोग जो है जाके फॉलो कर लीजिएगा। कोई भी डिटेल होगा, इंपॉर्टेंट पीडीएफ से नोट्स चाहिए होगा तो आप वहां पे हमसे डायरेक्ट मांग सकते हैं। और नीचे कमेंट करके बताइएगा कि English Core के बाद आपका क्या पेपर का एग्जाम है, जिससे लिए मैं आप लोगों के लिए जल्द जल्द वीडियो प्रोवाइड कर सकूँ, ठीक है। चलिए आप देख लेते हैं इसका फॉर्मेट को। ये फॉर्मेट आप लोग जो है एक बार प्रैक्टिस करके चल जाइए अभी, ठीक है। देखिए सबसे पहले मैंने क्या बोला, जो स्कूल कॉलेज का नाम है उसका नाम ऊपर पे लिखिएगा, वो भी कैसे लिखिएगा, बड़े बड़े अक्षर यानी कैपिटल लेटर पे। फिर एक लाइन छोड़िएगा, फिर Notice लिखिएगा, फिर एक लाइन छोड़िएगा, डेट लिख दीजिएगा, ठीक है, issue of date, release of the notice, ठीक है। अब डेट कैसे लिखना है, डेट में जैसे आपका सात तारीख को एग्जाम है तो सात, अगर आठ को एग्जाम है तो आठ लिखेगा, सेवेंथ लिख दिए। अब कौन सा महीना है, फरवरी। बहुत सारे बच्चे फरवरी का स्पेलिंग गलत लिखते हैं, ठीक है, तो फरवरी वाला स्पेलिंग याद करके जाइएगा, F E B R U A R Y, ठीक है। फरवरी कौन सा साल है, दो हज़ार चौबीस, ठीक है, ये जरूर लिखिएगा, याद रहा। क्या बोले, सबसे पहले तारीख लिखिएगा, फिर महीना लिखिएगा, F E B R U A R Y, February, और फिर साल लिख दीजिएगा, ठीक है। शॉर्ट में नहीं लिखना है, शॉर्ट में लिखने से गड़बड़ हो जाएगा। और यही डेट का लिखने का सही तरीका है। अगर बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि ठीक है मास्टर ने डेट कहने के लिए बोला था तो हम यहाँ लिख देते हैं आठ दो दो हज़ार चौबीस, तो ये तभी जो है वो अगला जो चेक करने वाला है ना वो तुरंत आपका Notice कैसे कट कर देगा, ठीक है। ये लिखने का तरीका ऐसे होता है, पहले तारीख लिखते हैं, फिर महीना, फिर साल लिखते हैं। ये बाकी जो होता है वो मेथड नहीं यूज होगा यहाँ पे, ठीक है। शॉर्ट का यहाँ शॉर्टकट का इस्तेमाल नहीं किया जाता। शॉर्टकट का इस्तेमाल जो है मैंने बताया था Note Making, Note Making और Summary Writing में किया जाता है, ठीक है। इससे पहले मैंने वीडियो अपलोड किया है। अब उसके बाद एक लाइन छोड़ दीजिएगा डेट के बाद, फिर आपको टाइटल लिखना है, ठीक है। जैसे कोई इवेंट हो रहा है, प्रोग्राम हो रहा है, ठीक है, कल्चरल प्रोग्राम होता है, कल्चरल प्रोग्राम नाम लिख दीजिएगा वहां पे। फिर उसके बाद डेट लिख दी, उसके बाद क्या लिखना है आपको, बॉडी, मेन बॉडी पे आपको टाइम लिखना है। देखिए ये डेट और ये डेट में अंतर होगा, ये चीज याद रखिएगा। यहाँ पे जो डेट डाले हैं तो मत सोचिएगा कि सर ने कहा यहाँ भी डेट डालना है, यहाँ भी डेट डालना है, वो वाला गड़बड़ी बिल्कुल मत कीजिएगा। जब भी Notice जारी होता है ना स्कूल कॉलेज में तो, अ, कब देखिएगा आपका जो काम होना रहता है उससे पहले Notice जारी किया जाता है। कम से कम चार से पांच दिन या एक सप्ताह का गैप जरूर रखिएगा। जैसे मैं मान लेता हूं अगर सात तारीख को Notice जारी कर रहा हूं, ठीक है, सात फरवरी को जो है Notice जारी कर रहा हूं, ठीक है, तो सात फरवरी का अगर Notice जारी कर रहा हूं तो ये कम से कम पांच दिन का गैप रख दीजिएगा, या फिर, अ, रख दीजिएगा दस तारीख, या फिर रख सकते हैं आप बारह तारीख, ठीक है, बारह फरवरी। मान लीजिए सात तारीख को आपका जो है Notice जारी कर रहे हैं तो जो प्रोग्राम का डेट कब रखिएगा, कम से कम बारह या आप ग्यारह तारीख का डेट रखिए, कम से कम चार से पांच दिन का जरूर गैप होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो डेट दीजिएगा नीचे वाला डेट थोड़ा बढ़ा के दीजिएगा, ठीक है। पहले Notice जारी होता है उसके बाद प्रोग्राम का डेट होता है, ठीक है। तो प्रोग्राम का डेट और Notice का डेट में अंतर होना चाहिए। फिर कितना बजे आपका प्रोग्राम होगा वो टाइम दे दीजिएगा, कितना बजे तक प्रोग्राम चलेगा यानी ड्यूरेशन दे दीजिएगा। इस स्कूल या कॉलेज कहाँ होने वाला प्रोग्राम वो जगह लिख दीजिएगा। स्कूल कॉलेज के अंदर कहाँ होगा वो प्रोग्राम, वो होता है वेन्यू, वो लिख दीजिएगा, ठीक है। अब ये हो गया, उसके बाद सिग्नेचर, उसके बाद उसका नाम और उसका क्या पद है वो दे दीजिएगा। चलिए एक एग्जाम्पल के थ्रू से हम लोग इसको समझ लेते हैं जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन दिया हुआ है। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी ने देखा यहाँ पे कि थर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन जो था वो क्या था आपका, यहाँ पे लिखा गया था Note Making, ठीक है। तो Note Making का क्वेश्चन मैंने बता दिया, तीन मार्क्स कंफर्म हो गया। फिर यहाँ पे आपका Summary Writing, उसका भी तीन मार्क्स कंफर्म हो गया, ये तो मैंने करवा दिया, ठीक है, जस्ट इस वीडियो से पहले। अभी हम लोग बात करें किसका, Notice Writing का। देख सकते हैं इकतालीस नंबर पे भी आपका Notice Writing दिया गया, बयालीस में भी क्या लिखा हुआ है, ये दोनों जो है Notice Writing का जो है क्वेश्चन दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं, अ, राइट ए Notice, ठीक है, यहाँ पे भी दिया गया है। उसके बाद आगे भी देखिए लिखा गया है, यहाँ पे बोला गया है राइट ए Notice, इस यहाँ पे भी जो है आपको लिखने बोला गया Notice, यानी इस इससे जो है आपका अभी जो हम दो दो Notice आप लोगों को बता देंगे, उसी फॉर्मेट पे याद करके जाइएगा, कैसे भी Notice आए आप एग्जाम में लिख दीजिएगा। टेलीग्राम में मैं कुछ और इंपॉर्टेंट Notice का जो है आप लोगों को भेज दूंगा, या इंस्टाग्राम मैसेज कीजिएगा, इंस्टाग्राम में एक्स्ट्रा जो है Notice का वो मैं आप लोग को भेज दूंगा, वहां पे फॉलो करके जो है मुझे मैसेज कीजिएगा, मैं आप लोगों को वहां पे कुछ एक्स्ट्रा Notice भी होगा जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो भी मैं सेंड कर दूंगा, ठीक है। चलिए देखते हैं कैसे इस दोनों क्वेश्चन को बनाएंगे। अभी तो मैंने ये बता दिया आप लोगों को, आप Notice का यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन क्या दिया गया, you are Virat, देखिए नाम लिख दिया गया है, आप अपना नाम नहीं लिख सकते जब क्वेश्चन में दूसरा का नाम लिखा हुआ है, जो नाम लिखा हो उसी के नाम से आपको साइन करना है, उसका पद देना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे लड़का है तो विराट लिखिएगा, लड़की है तो अद्विका लिखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये दोनों क्या है, इन दोनों का पद, इन ये दोनों अगर लड़का है तो हेड बॉय लिखिएगा और लड़की है तो हेड गर्ल लिखिएगा, ठीक है। अब कौन Notice कौन जारी कर रहा है, S S plus two high school Silli, ठीक है, S S plus two high school Silli, Silli जो है रांची के पास है, जगह आपको याद होगा तो लिख दीजिएगा, ठीक है। S S plus two high school कहाँ है, सिल्ली पे है, ठीक है। तो आप विराट या अद्विका है, आप अपने स्कूल के क्या है, हेड बॉय या हेड गर्ल है, ठीक है। अब आगे देखिए क्या लिखा है, your school is organising a tour to Netarhat. आपका स्कूल जो है ऑर्गेनाइज कर रहा है कहाँ के लिए, टूर नेतरहाट के लिए, जो रांची के पास ही है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा क्या गया है, write a notice inviting students who are willing to go to tour is not more than 50 words, ठीक है। तो कुछ कुछ क्वेश्चंस ऐसा होता है जो 50 वर्ड से कम से कम 60 70 तक चला जाता है, उससे कोई बड़ा इशू नहीं होता है, ठीक है। लेकिन आंसर सही होना चाहिए, फॉर्मेट सही होना चाहिए। अब यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, हम स्टार्टिंग में आप लोगों को बताए थे, सबसे पहले क्या लिखेगा, नेम ऑफ the institution, क्या लिखेगा, नेम ऑफ the institution या इशूइंग एजेंसी, तो उसको लिखना है। और वो कैसे लिखना है, कैपिटल लेटर में। तो कोई Notice इशू कहां से किया जा रहा है, तो स्कूल से किया जा रहा है, स्कूल का नाम लिख दीजिएगा। कौन सा स्कूल है भैया, S S plus two high school Silli, ठीक है, लिख दिया। और कैसे लिखे, बड़े बड़े अक्षर में कैपिटल लेटर में लिखे। फिर एक लाइन छोड़कर मैंने क्या कहा था, आप लोग कैपिटल लेटर पे क्या लिखिएगा, Notice, ठीक है। फिर Notice लिखने के बाद मैंने कहा जिस तारीख को आपका एग्जाम हो रहा है वो डेट दे दीजिएगा। और डेट कैसे दीजिएगा, पहले तारीख, फिर महीना, फिर साल। फिर एक लाइन छोड़ना है, फिर एक लाइन छोड़ने के बाद आपको देना है टाइटल। क्या देना था, टाइटल, मैंने बताया था यहाँ पे, देख लीजिए एक बार। Notice हो गया, एक लाइन छोड़ के हमने डेट लिख दिया, फिर आपको लिखना है टाइटल या जो आपका सब्जेक्ट या इवेंट होने वाला है उसको बड़े बड़े अक्षर पे लिख देना है। तो हम लोग क्या ऑर्गेनाइज करने वाला है, देखिए लिखा हुआ, जहां पे भी ऑर्गेनाइज लिखा होगा वहीं पे आपको टॉपिक मिल जाएगा। ऑर्गेनाइज के बाद वाला टॉपिक जो है वही होता है आपका टाइटल। तो आपको टाइटल मिल गया टूर टू नेतरहाट, ठीक है। तो यहाँ पे इसको भी कैसे लिखेंगे, एक लाइन छोड़ के कैपिटल लेटर पे, ठीक है, और टूर टू नेतरहाट, ठीक है। अट्रैक्टिव लगाने के लिए आप यहाँ पे अंडरलाइन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
अब मैंने एक ट्रिक आप लोग को बताया था क्या, कि जब भी Notice Writing स्टार्ट करेंगे एक लाइन छोड़ दीजिएगा। हमेशा Notice Writing कैसे स्टार्ट होता है, दिस इज टू इन्फॉर्म। कैसे स्टार्ट होता है, दिस इज टू इन्फॉर्म। क्या किसको इनको इन्फॉर्म कर रहे हैं, स्कूल कॉलेज है तो स्टूडेंट्स ही होंगे, तो this is to inform all the students of our school. अगर कॉलेज का क्वेश्चन होता तो कॉलेज देते, लेकिन यहाँ पे कॉलेज नहीं बोला है, यहाँ पे क्या बोला है, S, S S plus high school बोला है, तो यहाँ हम लोग स्कूल लिखेंगे। अगर क्वेश्चन में कॉलेज लिखा रहता तो कॉलेज लिखते, यहाँ स्कूल बोला है तो स्कूल लिखेंगे। क्या आगे क्या लिखना है, ये लाइन हमेशा सब में चिपकाना, कोई भी Notice Writing दे, ठीक है। This is to inform all the student of our school, college रहता तो कॉलेज, ठीक है। अब उसका दैट लगा के क्या करने जा रहे हो वो लिख दीजिएगा, that our school is going to organise a tour to Netarhat. हमारा स्कूल क्या ऑर्गेनाइज करने जा रहा है, एक टूर जो है कहाँ के लिए, नेतरहाट के लिए, ठीक है। तो हमेशा अगर टूर जाएँगे या कहीं घूमने जाएँगे तो कुछ तो खर्चा होगा, उसके बारे में डिटेल देना है। कब निकलिएगा उसके बारे में डिटेल देना है, कब वापस आएगा उसके बारे में डिटेल देना है। तो आपको कम शब्द में लिखना है, तो कम शब्द में लिखने के लिए हम उसको पॉइंट्स पे बना देते हैं, ठीक है। तो as per details given below, पहले प्रस्थान का समय, हम यहाँ से प्रस्थान कब करेंगे, ठीक है, वहाँ कब आगमन होगा, ये सारा डिटेल देना होगा। तो डिपर्चर टाइम देना होगा, कब वहाँ से आपका गाड़ी खुलेगी। तो मैंने डेट जो है अंतर करने के लिए कहा, 7 तारीख को Notice जारी किए, आपको प्रोग्राम जो है जाने का कब तारीख का दिया है, 14 तारीख का, यानी एक सप्ताह का हमने गैप दिया है, ठीक है। 14 फरवरी 2024, टाइम मेंशन करना जरूरी है, कितने बजे गाड़ी खुलेगी, ट्रेन 9 बजे, ठीक है, सुबह के 9 बजे, नाइन ए एम, ए एम या पी एम जरूर लिखिएगा। अब वापस आने का समय अराइवल डेट और टाइम दीजिएगा, दिया हुआ है क्या वहां पे, अराइवल डेट, वहां पहुंचने का समय, आगमन और प्रस्थान का, ठीक है। तो अराइवल जो है वहां नेतरहाट जो कब तक पहुंच जाएँगे, उसी तारीख को, क्योंकि ज्यादा दूर नहीं है ये दोनों ही जगह जो है, नेतरहाट और सिल्ली देखिएगा ना, सिल्ली भी जो है रांची पे है और नेतरहाट भी कहाँ पे, रांची पे है। ज्यादा टाइम नहीं लगता है, 3 से 4 घंटे में हम लोग जो है, आ, 3 से 4 घंटा भी बहुत कम लगेगा, उससे भी कम टाइम लगता है, तो इसलिए वही डेट दे देंगे। देखिए 9 बजे का टाइम दिए, अब पहुंच कितना बजे जा रहा है, 11 बजे, 9 बजे गाड़ी पे चढ़े, ठीक है, या स्कूल पहुंचे, उसके बाद वहां से ट्रेन पे चढ़े, फिर 11 बजे तक हम लोग नेतरहाट पहुंच गए, ठीक है। तो इसके लिए तो कुछ खर्चा होगा, टाइम तो हमने मेंशन कर दिया, खर्चा भी होगा ना। तो खर्चा कितने बच्चों से लिया जा रहा है, पर हेड 500 रुपया। अब कोई बच्चे 5000, 6000, 8000 मनमानी से मत भर दीजिएगा, ठीक है। स्कूल कॉलेज में शॉर्ट डिस्टेंस पे जा रहे हैं तो उसका मिनिमम अमाउंट क्या होगा, 500 ही होगा। तो ये तो मैंने डिटेल दे दिया, ठीक है। लेकिन क्या आपको पैसा उसी दिन लेना है जब आप जा रहे हैं? नहीं, उससे कुछ दिन पहले लेना है। तो उन लोगों को बोलिएगा ना कि पैसा जो है आप लोग इतना तारीख को दे दीजिए, क्योंकि 14 तारीख को तो हम लोग जा रहे हैं नेतरहाट घूमने। तो last date of giving their names ये लिख दीजिएगा, कब तक उन्हें अपना नाम दे देना है या पैसा दे देना है। तो 10 फरवरी हमने डेट दे दिया। देखिए अंतर देखिए, हम 7 फरवरी को Notice जारी कर रहे हैं, लेकिन जितना भी डेट दे रहे हैं वो बढ़ा के दे रहे हैं, ठीक है। 10 फरवरी तक उन लोगों को नाम देना है, क्योंकि 14 फरवरी को आप लोग को टूर पे जाना है, ठीक है।
और भी कोई जानकारी बचा हुआ, क्योंकि हम तो ज्यादा और कुछ नहीं लिख सकते हैं, कम शब्द पे लिखना था, तो और अधिक जानकारी के लिए अधोहस्ताक्षरी से संपर्क करें। For further details contact undersign, ठीक है, यहाँ पे लिख दिए नाम। अब उसके बाद क्या लास्ट पे क्या बोला गया था, लास्ट पे आपको लिखना है क्या, ऑथोराइज सिग्नेचर, नेम और डेजिग्नेशन, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे दे देते हैं हम लोग। क्या नाम था, अगर लड़का लिख रहे हैं तो विराट लिखिएगा, लड़की लिख रही तो अद्विका लिखिएगा। जैसे लड़का लिख रहे हैं तो क्या लिखेंगे हम, विराट लिख के पद क्या है उसका, हेड बॉय है, तो यहाँ पे लिख देंगे। देखिए विराट लिख दिए और यहाँ पे हेड बॉय। जस्ट आप लोग इसको देख के एक बार खुद प्रैक्टिस कीजिएगा, हो जाएगा, ठीक है, इजी है। चलिए और एक क्वेश्चन देखते हैं, आपका कॉन्फिडेंस लेवल और बढ़ जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चंस आपको जो है रटना नहीं है, आसानी से बस फॉर्मेट को करके आना है और हो जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज जो छूट गया मैं बता देता हूं, जब भी Notice लिखते हैं तो हमेशा उसको बॉक्स बना के उसको क्लोज कर देते हैं, चारों तरफ से बॉक्स बना के उसको क्या कीजिएगा, क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए एक बॉक्स बना के इसको क्लोज किया गया है। आगे और एक क्वेश्चन दिया गया है, दो Notice राइटिंग दिया गया है। Notice राइटिंग को अगर समझ गया ना तो आपका तीन प्लस तीन छह मार्क्स हो गया, और आपका जो है मॉडल पेपर पे MCQ में भी जो है तीन आपका शायद Notice राइटिंग से ही क्वेश्चन पूछ दिया गया, यानी यही जो Notice राइटिंग है आपको टोटल, अ, दस नंबर या नौ नंबर तक तो आपको कंफर्म कर देगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या बोला गया। यू आर डेविड, ठीक है, the secretary of the cultural club of the Francis school, write a notice on your, uh, for school notice board inviting students to give their names for a fancy dress competition. तो आपको पता चल गया किसके लिए Notice जारी करने बोल रहा है, फैंसी ड्रेस कंपटीशन। दूसरा आपका नाम भी दे दिया गया, नाम आप अपना नहीं लिख सकते क्योंकि नाम दिया हुआ है, ठीक है। जब नाम नहीं देगा तब अपना नाम लिखिएगा। और पद भी दे दिया, पद क्या है, सेक्रेटरी है cultural club of Saint Francis school का, ठीक है, जो कि कहाँ है, खलारी में, ठीक है, ये लिख दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग, अ, इंस्टीट्यूशन का नेम लिखते हैं, लिख दिए सेंट फ्रांसिस स्कूल खलारी, ठीक है। फिर एक लाइन छोड़ के बड़े बड़े अक्षर पे क्या जारी कर रहे Notice, वो लिख दिए। फिर जैसे आठ तारीख को बहुत सारे बच्चों के एग्जाम है तो एक लाइन छोड़ के क्या लिख दिए, आठ फरवरी दो हज़ार चौबीस। फिर क्या लिखते हैं, टाइटल। टाइटल आपको मिल चुका है। हम हमेशा बोले हैं जब भी आपका Notice होगा तो राइट ए Notice या ऑर्गेनाइज के बाद आपको वो नाम मिल जाएगा किस लिए आपको Notice लिखना है। तो यहाँ पे देखिए क्या चीज़ के लिए Notice लिखना है, आप फैंसी ड्रेस कंपटीशन। तो यहाँ पे फैंसी ड्रेस कंपटीशन एक लाइन छोड़ के कैपिटल लेटर में यानी बड़े बड़े अक्षर पे लिख दिए। फिर मैंने कहा था आपको मैन बॉडी लिखना है जिस पर आपको टाइम ड्यूरेशन सब दिखाना है, तो हमेशा एक लाइन मैंने चिपकाने कहा क्या, this is to inform all the students of our school, यहाँ तक तो सबको लिखना है। फिर दैट लगा के लिख दीजिएगा आपका क्या करने वाले हैं, तो कौन करने वाला है। सबसे पहले यहाँ पे हम लोगों ने देखा कौन करने वाला है प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज, Cultural club of Saint Francis school, ठीक है, तो इसके द्वारा किया जा रहा है, तो लिख दीजिएगा क्या, the cultural club, the cultural society of our school is going to organise, क्या ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, फैंसी ड्रेस कंपटीशन। अब देखिए कम से कम एक सप्ताह का तो गैप देना है, एक सप्ताह से अधिक का, तो 8 तारीख को Notice जारी की है, प्रोग्राम कब हो रहा है, 16 फरवरी को, है ना, 7-8 दिन का गैप दे दीजिएगा। आप जब डेट दे दिए तो कम से कम टाइम तो बताइएगा ना कितना बजे से स्टार्ट होगा, तो कितना बजे, 2 पीएम पे, और कहाँ होगा, देखिए यहाँ मेंशन कर दिए, स्कूल के ऑडिटोरियम में प्रोग्राम होगा, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको और अगर आपको कम लग रहा है वर्ड, यहाँ तक भी लिखेगा तो भी चलेगा, अगर आप वर्ड को बढ़ाना चाहते हैं तो ये भी लिख सकते हैं। इस प्रोग्राम का मेन उद्देश्य क्या है, this aim is to show depict the cultural diversity in India. इस कार्यक्रम का उद्देश्य जो है हमारे भारत में जो है विविधता में एकता को शो करना है इस सांस्कृतिक कार्यक्रम के लिए, ठीक है। और इसमें सबको उसी हिसाब से अपना ड्रेसअप करके आना है। हर किसी को ड्यूरेशन कितना दिया गया है अपने आप को प्रेजेंट करने के लिए, फैंसी ड्रेस को प्रेजेंट करने के लिए हर किसी को 5 मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। अब बोले थे जब प्रोग्राम होता है तो उसके पहले आपको जो है उसका नाम, बच्चों का नाम को ले लेना है, ठीक है। तो जैसे अठारह सोलह तारीख को प्रोग्राम हो रहा है, 8 तारीख को Notice जारी किया तो 5-6 दिन का दीजिएगा ना अपना नाम को लेने के लिए। तो हम 11 तारीख को जो है सबका नाम जो है अपने पास देने के लिए कह दिए कि 11 तारीख तक जो जो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो अब नाम अपना सबमिट कर दे, ठीक है। तो 11 तारीख का डेट दे दिए। अब उसके बाद और भी कुछ छूट गया तो नीचे लास्ट पे लिख दीजिएगा। जब आप जहां तक आपको लगे कि हम लिख पा रहे एग्जाम में वहां तक लिखिएगा, आगे नहीं समझ पा रहे तो खाली एक लाइन याद करके चल जाइएगा। और अधिक जानकारी के लिए अंडर साइन से कांटेक्ट करें, for further detail contact under sign, ये लाइन हमेशा याद करके जाइएगा, लास्ट में ये लाइन चिपका दीजिएगा, ठीक है। अब लास्ट पे क्या करना है, जो Notice को जारी कर रहे हैं ऑथराइज उसका सिग्नेचर और उनका पद लिख दीजिए। जैसे लड़का है तो डेविड और उनका पद क्या था, secretary of the cultural club. तो ये था Notice राइटिंग का फॉर्मेट, ठीक है। दो Notice राइटिंग आप लोग को पूछा गया था, ये जरूर लिख दीजिएगा एग्जाम में। और भी कुछ Notice राइटिंग अगर आप लोग चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में मैसेज कीजिएगा, मैं वो भी प्रीवियस ईयर वाले क्वेश्चन आपको शेयर कर दूंगा। अब हम लोग अगर आप लोग Notice समझ चुके हैं तो इसका आप लोग को MCQ पूछा जाएगा आगे। पहले हम लोग जो है वहां पे MCQ क्वेश्चंस को देख लेते हैं, उसके बाद Letter to the Editor को भी समझ लेंगे, ठीक है। दोस्तों अभी हम लोगों ने Notice राइटिंग को काफी अच्छे से समझ लिया। अगर आपने समझा अच्छे से तो आप लोग एक एक क्वेश्चन का आंसर को भी फटाफट से देते चलिएगा। पहले खुद कोशिश कीजिएगा, फिर आप लोग आंसर को देखते चलिएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग लेटर राइटिंग को भी फटाफट से प्रैक्टिस कर लेंगे और उससे रिलेटेड भी MCQ आप लोग को बताने वाले हैं। दोस्तों अगर आप लोग आगे चल के गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी करना चाहते हैं तो और एक चैनल बनाया गया है Abhishek Chakraborty ब्लॉग। इसमें जो है आगे जो है आप लोग का गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कराया जाएगा, जितना भी अपकमिंग गवर्नमेंट जॉब्स है उसका Notice दिया जाएगा। तो आप लोग जो है इस चैनल को जरूर Subscribe करके रख लीजिएगा, ठीक है। और नहीं लिंक मिलेगा तो आप लोग मैसेज कीजिएगा हमें, हम आप लोग को भेज देंगे इसका लिंक, ठीक है। इसके बाद आगे जो है आप लोगों का CUET का तैयारी जो है वो भी करना है ताकि आपको अच्छा कॉलेज मिल जाए और आप लोग आगे की पढ़ाई को अच्छे से कर सके, ठीक है। चलिए आप लोग का क्या क्या ड्रीम है नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग आगे चल के बनना क्या चाहते हैं, ठीक है। उस हिसाब से आप लोग के लिए कुछ तैयार करेंगे हम।
अब देखिए आगे क्वेश्चन क्या पूछा गया, the heading oblique subject of the notice should be, कैसा होना चाहिए हेडिंग, मैंने ऑलरेडी बता दिया, ब्रीफ और कैची होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका लॉन्ग तो नहीं होना चाहिए और not of not be there ये भी गलत है। यहाँ पे ब्रीफ और कैसा होना चाहिए, कैची होना चाहिए, ऑप्शन बी जो है बिल्कुल करेक्ट है। आगे देख सकते हैं, ये आप लोग क्वेश्चन नंबर 5 पे दिया गया था मॉडल पेपर पे। तो where is the salutation placed in notice, तो मैंने आप लोग को स्टार्टिंग में कहा कि हम लोग Notice Writing में कभी भी salutation I me you, I me you personal words का इस्तेमाल नहीं करते हैं और ना ही हम लोग उसमें अभिवादन करते हैं, सर मैडम करके क्या हम लोग अभिवादन करते हैं, नहीं, ठीक है। तो इसमें Notice Writing में किसी भी प्रकार का सैल्यूटेशन का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। तो यहाँ पे क्या Notice Writing में सैल्यूटेशन का इस्तेमाल किया जाता है पूछा गया, तो ये लिख देंगे हम लोग there is no need to write salutation in a notice, किसी भी प्रकार का अभिवादन का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछा गया। Which of this is the most suitable way to start body of a notice, ठीक है, कैसा सबसे अच्छा तरीका होता है Notice का बॉडी स्टार्ट करने का, ठीक है। मैंने बताया पहले टाइटल, फिर कैपिटल में Notice, फिर डेट लिखते हैं, ठीक है, लिखते हैं ना हम लोग, नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन पहले, फिर आपका Notice, फिर डेट, फिर टाइटल, फिर बॉडी। तो बॉडी कैसे स्टार्ट करते हैं, this is to inform all the students of our school, अगर कॉलेज है तो कॉलेज, तो अभी जस्ट बताया, तो जो बच्चे सुने होंगे ध्यान से फटाक से समझ जाएंगे, दिस इज टू इन्फॉर्म जो होगा करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछा गया। What is written on the top of the notice, तो क्या सबसे टॉप ऑफ द Notice पे लिखा जाता है, सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन का नाम, वो भी कैसे, कैपिटल लेटर पे, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Which of the following is correct statement, ठीक है, ये आप लोग के लिए क्वेश्चन देते हैं क्योंकि मैंने काफी अच्छे से एग्जाम्पल के साथ इसको बताया, इसमें से बताइए कौन सा सही है पूछा है। Notice is written to inform others, क्या Notice जो है दूसरों को इन्फॉर्म करने के लिए लिखा जाता है। Notice जो है आ, कम से कम शब्दों में, यानी कम से कम मतलब कम से कम 50 शब्दों पे लिखा जाता है, ठीक है। Notice answers questions like what, when, where, क्या हम लोग जगह का नाम, किस स्थान पे हो रहा है, कहाँ हो रहा है, ये सब Notice पे डिटेल देते हैं। तो बताइए कि ये चारों तीनों में से कौन सही है या फिर तीनों का तीनों ही ऑप्शन सही है, ऑल ऑफ दिस सही होगा। आप लोग बताइए कमेंट करके, देखते हैं कितने सारे बच्चे इसका करेक्ट आंसर देते हैं, जिसका सही होगा लाइक कमेंट किया जाएगा। अब मुझे पूरा विश्वास है कि सभी बच्चे इसका करेक्ट आंसर दीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 क्या पूछा है, how is the subject written in a notice, कैसे सब्जेक्ट को लिखा जाता है Notice पे, तो याद रखिएगा हमेशा बड़े अक्षर पे, मैंने अभी जस्ट कहा, ठीक है। सब्जेक्ट को कैसे लिखा जाता है, इन अ ब्लॉक लेटर्स, ठीक है। How is subject written in notice, block letters पे, ठीक है।
आगे देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया क्वेश्चन पे, which of the following is a not part of a notice, ठीक है। तो इसमें से क्या जो है Notice का एक पार्ट नहीं है पूछा गया है। तो देखिए Notice जब लिखते हैं हम लोग तो उसमें सब्जेक्ट का भी मेंशन करते हैं, डेट भी मेंशन करते हैं, सिग्नेचर भी, लेकिन क्या हम लोग किसी प्रकार का अभिवादन देते हैं, रिस्पेक्टेड सर, डियर मैडम, ऐसा कुछ नहीं लिखते हैं, ठीक है। किसी भी प्रकार का अभिवादन इस्तेमाल नहीं करते हैं, ना ही किसी भी प्रकार का personal word I, me, you का इस्तेमाल करते हैं, याद रखिएगा। तो नॉट पूछा है तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सैल्यूटेशन जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है, which what is not added in a notice bring a found title. एकदम इजी क्वेश्चन था, आप लोग देखते समझ गए। Option B entire description of the thing object found, ठीक है, पूरा जो है इंटायर डिस्क्रिप्शन कब क्या, ठीक है, ये सारा चीज का जो है पूरा इंटायर डिस्क्रिप्शन देने का जरूरत नहीं है, तो शॉर्ट में हम लोग वो सारा चीज मेंशन कर देते हैं कि कहां कहां से ये चीज जो है वस्तु मिला था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछा गया है, which of this is the right format of writing date in a notice. क्या सबसे अच्छा फॉर्मेट है Notice का डेट राइटिंग लिखने का? तो मैंने हमेशा कहा है आप लोगों को पहले तारीख फिर महीना फिर साल लिखा जाता है, तो ऑप्शन बी जो होगा करेक्ट होगा, बाकी सब ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया दस नंबर पे, which of the following pronoun must be avoided. किस प्रकार के प्रोनाउन का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, अवॉइड किया जाता है। अवॉइड का मतलब यहाँ नॉट का ही बात कर रहा है, याद रखिएगा, जब भी अवॉइड वर्ड आए तो यहाँ नॉट का ही बात किया जा रहा है, ठीक है। किस प्रकार के प्रोनाउन को हम लोग अवॉइड करते हैं, तो मैंने शुरू से कहा आई, मी, यू, ऐसे चीज का हम लोग क्या करते हैं, प्रोनाउंस का अवॉइड करते हैं, किसमें, Notice राइटिंग में। तो यहाँ पे option number C both A and B are correct, ठीक है। चलिए आगे देख सकते हैं क्वेश्चन क्या पूछा गया, Notice is written for. तो Notice किस लिए लिखा जाता है, एन इवेंट प्रोग्राम के लिए, कोई वस्तु खो गया उसके लिए भी लिखते हैं, और कोई ऑब्जेक्ट हमको पता चला है तो उसके बारे में भी लोगों को जानकारी देने के लिए लिखते हैं, यानी ऑल ऑफ दिस जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देख सकते हैं क्या पूछा गया, the word notice is written in. तो Notice को कैसे लिखा जाता है, हमेशा आप लोगों ने देखा N O T I C E, ठीक है, ऐसे बड़े बड़े कैपिटल अक्षर पे लिखा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल करेक्ट है। तो दोस्तों यहाँ पे था आप लोगों का Notice राइटिंग का टोटल क्वेश्चंस को करा दिया गया दस से बारह क्वेश्चन, और यहाँ पे आप लोगों को जो है ये पीडीएफ मिल जाएगा, आप लोग जिनको चाहिए होगा मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे इंस्टाग्राम का आईडी दिया हुआ है, वहाँ आप मैसेज कीजिएगा, आप लोगों को वहाँ पे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कीजिएगा और नीचे कमेंट करके बताइएगा आप लोग क्या चाहिए आगे, ठीक है। दोस्तों इसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं Notice राइटिंग के जस्ट बाद आप लोग का Letter to Editor, ये भी जो है तीन मार्क्स का रहेगा और ये आपका सब्जेक्टिव भी, भी रहेगा और ऑब्जेक्टिव में भी दो से तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं Letter to Editor से। तो दोस्तों इसको ध्यान से सुनिएगा ताकि आपका एक भी क्वेश्चन गलत ना हो। देखिए Letter to Editor जो है ना दोस्तों, उसको जानने से पहले याद रखिएगा लेटर जो होता है वो दो टाइप का होता है, एक इनफॉर्मल होता है, एक फॉर्मल होता है। इनफॉर्मल हम लोग क्लास टेन में लिखते थे, जैसे अपने भाई को, अपने बहन को, पिताजी को, ठीक है, किताब खरीदने के लिए, या इस आ, हम लोग लिखते थे अपने रिश्तेदारों को कुछ लेटर लिखे। तो जो अगर हम अपने सगे संबंधियों को लेटर लिखते हैं ना, वो होता है इनफॉर्मल लेटर, अनौपचारिक पत्र। उसमें प्रिय भाई, डियर ब्रदर, डियर सिस्टर ऐसे करके लिखते हैं। लेकिन जो ऑफिसर्स को लेटर लिखते हैं ना, वो होता है फॉर्मल लेटर। वो क्या होता है? Formal letter. ऑफिसर हो गया, किसी आ, बड़े न्यूज़पेपर जो है एडिशन वाले को अगर लेटर लिखे, द हिंदुस्तान टाइम्स, द प्रभात खबर, ये सब अगर न्यूज़पेपर में लिखते हैं, द दैनिक भास्कर, तो ये जो है रेप्यूटेड इंस्टीट्यूशंस है और उनके ऑफिसर को लेटर लिख रहे हैं तो उनके लिए जो है लेटर लिखा जाता है, वो होता है फॉर्मल, ठीक है, औपचारिक पत्र होता है और उसको लिखने का तरीका एकदम ही अलग होता है, ठीक है। इसमें डियर वगैरह शब्द का हम इस्तेमाल नहीं करते, सबसे पहले याद रखिएगा। और Letter to Editor कैसे लेटर क्वेश्चंस पूछा जाता है, जैसे 2015 में पूछा गया था, you are distribute by disturb by loud music played out at night, ठीक है, रात के समय में काफी ज्यादा जोर से शोर शराबा हो रहा है, उसको लेकर लेटर लिखिए न्यूज रिपोर्टर्स को, ठीक है। उसके बाद जैसे आ, आगे भी क्वेश्चन पूछा गया 2016 में, क्या चीज को लेकर के, आ, जैसे प्रभात खबर को लेटर लिखने के लिए बोला गया था कि आ, अभी के समय में जो टीनेजर्स है वो बहुत रफ गाड़ी चलाते हैं, ठीक है, रेकलेस ड्राइविंग करते हैं, तो उसको सजेशन दीजिए और उसको इस तरीके के सावधानी को बरतने के लिए कहिए और उनके जो माता पिता उनको जागरूक करिए, अवेयर करिए, उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो स्ट्रीट लाइट आपका खराब है अगल बगल में, उसको सुधार सकते हैं, ये तरीके से रिलेटेड आप लोग को लेटर लिखने के लिए बोला जाता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसका फॉर्मेट को देखते हैं और इस बार के जो मॉडल पेपर में क्वेश्चन दिया गया उसको भी देखते हैं कि क्या क्वेश्चन में पूछा गया। तो सबसे पहले जब भी आप Letter to the Editor लिखिएगा उसका फॉर्मेट को याद रखिएगा। सबसे पहले हम लोग जो है Letter to Editor जो लिखते हैं वो हमारे बाएं तरफ में सारे चीज को लिखेंगे। देखिए स्टार्टिंग वाला चीज, सेंडर्स एड्रेस, ठीक है, भेजने वाले का पता, जैसे हम लेटर भेज रहे हैं, ठीक है, तो मेरा पता देना है, तो सेंडर्स एड्रेस, जैसे आपके क्वेश्चन में अगर दिया हुआ एड्रेस तो लिखिएगा, नहीं दिया तो अपना एड्रेस डाल दीजिएगा। लेकिन जिस जगह का लेटर का बात किया गया है, एडिटर का बात किया गया है, जैसे हिंदुस्तान टाइम्स अगर रांची लिखा हुआ है तो रांची का ही अपना एड्रेस डालिएगा, ठीक है, उसी जिला से संबंधित ही डालिएगा सेंडर्स एड्रेस को, ठीक है। तो देखिए सेंडर्स एड्रेस मैंने डाल दिया हाउस नंबर 23 रांची। नॉर्मली अगर कुछ नहीं दिया तो ऐसे लिख दीजिएगा। उसके जस्ट एक लाइन छोड़ के हम लिखते हैं डेट, जिस डेट को आप लेटर को लिख रहे हैं, जैसे आपका 7 फरवरी के एग्जाम है या 8 फरवरी को तो 8 फरवरी, ठीक है। और कैसे लिखिएगा, जस्ट Notice Writing में जैसे बताया उसी तरह से 7 फरवरी पूरा लिखिएगा फरवरी को, और 2024 किधर लिखिएगा, अपने बाएं तरफ, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, एक लाइन छोड़ के जस्ट हम लोग लिखेंगे the editor. क्या लिखेंगे, the editor यानी संपादक को, ठीक है। उसके बाद किस संपादक को लिख रहे हैं, रिसीवर का एड्रेस दीजिएगा जिस संपादक को आप लिख रहे हैं, जैसे हिंदुस्तान टाइम्स को लिख रहे हैं तो द हिंदुस्तान टाइम्स लिख दीजिएगा। कहाँ के हिंदुस्तान टाइम्स भैया, उस जिले का नाम लिख दीजिएगा रांची। उनका एड्रेस क्वेश्चन में दिया है तो ठीक है, नहीं दिया तो अपने से डालिएगा।
ये हो गया। इसके जस्ट बाद जो है आपको डालना है क्या, सब्जेक्ट। और याद रखिएगा ये फॉर्मेट जो मैं बता रहा हूं ना, इस फॉर्मेट को भी अगर लिखते हैं और नीचे वाला चीज कुछ स्पेलिंग वगैरह गड़बड़ हो तो भी आपको जो है मार्क्स मिल जाता है, एक दो मार्क्स ही कटेगा, ठीक है। तीन मार्क्स का है तो ज्यादा से ज्यादा एक ही मार्क्स जो है वो डिडक्ट करते हैं, लेकिन अगर फॉर्मेट आपका सही रहेगा तो फुल मार्क्स मिल जाता है। तो यही फॉर्मेट को अच्छे से याद करके जाइएगा। उसके बाद अपना सब्जेक्ट स्टार्ट कर दीजिएगा, ठीक है, किसको किस से रिलेटेड आप जो है लेटर को लिख रहे हैं, ठीक है। आप इसमें तो हमेशा देखिए Notice Writing में हम लोग सैल्यूटेशन का इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन Letter to Editor में जो हम लोग सैल्यूटेशन का इस्तेमाल करते हैं। जैसे सर को लिख रहे हैं, अगर लेट संपादक अगर महिला है या पुरुष है तो हम लोग सर या मैडम का इस्तेमाल दोनों कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अभिवादन सैल्यूटेशन का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद आप अपना दे दीजिएगा इंट्रोडक्शन, ठीक है, क्या कंटेंट आप लिख रहे हैं उसका इंट्रोडक्शन देना जरूरी है ना, जिससे संबंधित आपको पूछा गया है क्वेश्चन में। और उसका आप समस्या बता दीजिएगा पहले, और अगर आपके पास उस समस्या का कुछ समाधान है, आप चाहते हैं कि पेपर में वो समाधान भी दिया जाए तो उसका कंक्लूजन भी आप दे सकते हैं, ठीक है। अब इतना करने के बाद लास्ट में अपना क्या लिख दीजिएगा, your sincerely, और अपना नाम लिख दीजिएगा। देखिए सारा जो यहाँ पे जो your sincerely और नेम भी जो होगा ना आपके बाएं तरफ होगा, याद रखिएगा। चलिए एक एग्जांपल से समझते आपका क्लियर हो जाएगा। देखिए आप लोग का जो दिया हुआ था ना क्वेश्चन, उसमें क्या दिया है आप लोग का जो मॉडल पेपर में, वो दिया है युवा तरुण और तरुणा नाम दे दिया है, तो वही नाम लिखिएगा। Write a letter to editor, किस लेटर को किसको लिखने बोला है, the express, और कहाँ है जिला, रांची, ठीक है। क्या चीज को कंप्लेन करने के लिए बोला है, complaining about frequent breakdown in the supply of electricity in your village. और ये समस्या आजकल सभी जगह है, कितने गांव में ये समस्या हो रहा है। हमारे यहाँ तो दो दिन से जो है इलेक्ट्रिसिटी लगभग सुबह को कट होता है दस बजे और आता है पाँच बजे, ये वाला देखने को मिल रहा है। तो स्टूडेंट को काफी ज्यादा दिक्कत होता है, मोबाइल का चार्ज खत्म हो जाता है, आप लोग के लिए और वीडियो बनाना चाहते हैं उसमें भी रुकावट आता है, ठीक है। तो अभी साधन की कमी है, इन्वर्टर वगैरह नहीं है, लेकिन आगे देखते हैं अगर हो जाएगा तो आप लोग का दुआ से तो अच्छा बात है। चलिए देखते हैं वो, लेकिन पूरा कब होगा, जब आप लोग वीडियो को शेयर कीजिएगा। आप लोग शेयर ही नहीं करते, बहुत दिल से बुरा लगता है, ठीक है। कितने सारे बच्चे शेयर किए हैं बताइएगा। सबसे पहले मैंने क्या क्या कहा कि सेंडर्स का एड्रेस लिखना है, तो एड्रेस अगर नहीं लिखा है, देखिए तरुण और तरुणा तो लिख दिया है, नाम लिख दिया है, लेकिन ये लोग दोनों कहाँ ये लोग का घर है कुछ पता आता पता दिया है, नहीं दिया है। तो मैंने आप लोग को एग्जाम्पल में बता दिया, अगर नहीं दिया है तो जहाँ का आपका न्यूज़पेपर वाले हैं वहीं का एड्रेस दे दीजिएगा। देखिए रांची के है तो तरुण और तरुणा को भी बना देते हैं, कहाँ का, रांची का ही बना देते हैं, ठीक है। तो आप लोग ये चीज़ याद रख लीजिएगा, रांची दिया रहे तो वही लिख दीजिएगा हाउस नंबर ट्वेंटी थ्री, कोई भी रांची के एक एड्रेस दे दीजिए नाम को, और रांची का कोई एक पिन कोड याद कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है।
रांची का क्या पिन कोड है नीचे बताइएगा। जैसे हमको नामकुम बहुत बार गए हुए हैं हम घूमने, तो नामकुम का मुझे याद है रांची 834010, ठीक है, ये नामकुम का जो है पिन कोड है। आप अगर नहीं पिन कोड याद है तो मत लिखिएगा, याद है तो लिख दीजिएगा, ठीक है। तो हाउस नंबर जरूर लिखिएगा और रांची जरूर लिखिएगा। ये हो गया किसका, सेंडर्स का एड्रेस, यानी तरुण और तरुणा का एड्रेस, ठीक है। अब मैंने क्या कहा, जब लेटर लिखिएगा वो डेट दीजिएगा 7 फरवरी 2024। मैंने यहाँ पे हाईलाइट करने के लिए कलर का इस्तेमाल किया, आप लोग एग्जाम में जो है ब्लू पेन का ही इस्तेमाल कीजिएगा, ठीक है, ब्लू या ब्लैक बॉल पेन का ही इस्तेमाल कीजिएगा, अलग कोई चीज़ का इस्तेमाल मत कीजिएगा। यहाँ पे बस आप लोगों को समझाने के लिए इस्तेमाल किया है। अब उसके बाद जस्ट हम लोग अब सैल्यूटेशन का इस्तेमाल करेंगे, द एडिटर, ठीक है, द एक्सप्रेस लिख दिए। अब रिसीवर का एड्रेस, मेरा लेटर कहाँ जा रहा है, द एडिटर एक्सप्रेस, और ये कहाँ का है, रांची का। और रांची का देखिए पिन कोड हमको याद है 834001। आप लोग ये पिन कोड जरूर याद करके चल जाएगा, नामकुम का भले याद हो या ना हो, रांची का पिन कोड आप लोग याद कर लीजिएगा 834001, ठीक है। अब यहाँ पे सब्जेक्ट हम लोग याद कर लेंगे। सब्जेक्ट किस चीज़ को लेकर लिखना था हमको लेटर, बोला था क्या, फ्रीक्वेंट जो है ब्रेकडाउन हो रहा है इलेक्ट्रिसिटी हमारे आसपास, ठीक है, तो उसको लेकर लेटर लिखना है तो लिख देंगे। क्या लिखेंगे सब्जेक्ट में, complaining about the frequent breakdown of electricity in my locality, ठीक है। हमारे जो है कंप्लेन कर रहे हैं हम लोग किस चीज़ को लेकर, बार बार जो है आ, लाइट कट हो जाता है हमारे आसपास एरिया पे, लोकेलिटी पे, ठीक है, या हम अपना विलेज भी लिख सकते हैं अगर लिखना रहे तो, ठीक है। अब इसके बाद सैल्यूटेशन का इस्तेमाल करेंगे, सर, ठीक है, सर या मैडम का इस्तेमाल करेंगे, इसको कहते हैं सैल्यूटेशन, अभिवादन। अब यहाँ पे लिखेंगे, ये जो ब्लू वाला लाइन देख रहे हैं ना, इसको एकदम आपको चिपका देना है एग्जाम में, कोई भी लेटर दे, जो मैं हाईलाइट किया हो ना वही लाइन आप सेम चिपकाइएगा एग्जाम में, कोई भी लेटर देगा एडिटर का लेकर। Through the esteemed, uh, through the columns of your esteemed newspaper, I would like to draw attention for concerning authorities towards few following lines for their kind consideration. ठीक है, आपके जो है सम्मानित न्यूज़पेपर के माध्यम से मैं आप लोगों का या लोगों का ध्यान जो है आकर्षित करना चाहता हूं, जो प्रॉब्लम हो रहा है उसको लेकर के, ठीक है, कुछ लाइंस के माध्यम से। अब उसके बाद जो भी लिखना है आपको समस्या, जैसे यहाँ पे दिया था ना कि फ्रीक्वेंट ब्रेकडाउन के लेकर, आपको तो फ्रीक्वेंट ब्रेकडाउन अगर लाइट बार बार कटेगा तो क्या क्या दिक्कत होगा, तो सबसे बड़ा दिक्कत होगा क्या कि आपको पढ़ाई में दिक्कत होगा रात के समय में। दूसरा क्या दिक्कत होगा, रात के समय में लोग दिखाई नहीं मिलेगा तो एक्सीडेंट होने का चांस बढ़ जाएगा। तीसरा प्रॉब्लम क्या होगा कि लोग घर में अगर अकेले हैं तो काफ़ी ज़्यादा डरे हुए रहेंगे क्योंकि चोरी और डकैती का घटनाएं बढ़ जाएगा। तो आपको तीन चार प्रॉब्लम आपके दिमाग में सोचना है, अपने आप को फील करना है कि हमारे पास अगर ये समस्या होता तो क्या क्या हमको दिक्कत झेलना पड़ता, वही दिक्कत का आप यहाँ पे बना के लिख दीजिएगा। Nowadays there is a sudden and frequent power cut in the locality causing darkness on the roads and the great chance of causing accidents. सबसे बड़ा चीज क्या, अंधेरा में एक्सीडेंट होने का चांसेस बढ़ जाता है, ठीक है। Due to the power cut students can not study, फिर लिख दीजिएगा पावर कट के कारण क्या हो रहा है, बच्चे पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, स्टडी रात को नहीं हो पा रहा है। Also there is a chance of robbery, डकैती को क्या बोलते हैं, रोबरी, ठीक है, इन द हाउसेज, चांस रहता है क्या डकैती होने का रात के समय में। इसी को लेकर जो है अगर डकैती होने का डर रहेगा, एक्सीडेंट होने का डर रहेगा, क्या लोग घर में अकेले रहना, शांति से घर में रह पाएंगे, कंफर्टेबल हो पाएंगे? नहीं। तो उसके बाद ये लिख दीजिएगा, इसके कारण लोग जो है घर में जो है डरे डरे से रहते हैं या अकेले नहीं रह पाते। People are, people are not feeling comfortable living alone in the house, ठीक है, अकेले, अलोन का मतलब होता है अकेले जो है घर में रहना, वो लोग कंफर्टेबल महसूस नहीं कर पाते हैं। तो ये आपको तीन चार पॉइंट्स तो आपको दिमाग में सोचना है, वो बना के लिख देना है कि क्या दिक्कत होगा। आप लोग नीचे बताइएगा, तीन चार पॉइंट्स हमको कमेंट कीजिए कि अगर गांव में पानी का दिक्कत होता तो आप कौन सा तीन चार पॉइंट्स मेंशन करते। चलिए कमेंट कीजिए, ये आप लोग का टेस्ट है अभी, ठीक है। चलिए उसके बाद ये लाइन मैंने जैसे चिपकाने के लिए कहा एग्जाम में, सेम ये वाला लाइन भी आप चिपका दीजिएगा एग्जाम में। Therefore you are request to publish this issue as soon as possible so that our problem that the problem could be solve immediately. आप जल्द से जल्द इसको अपने, जो सम्मानित न्यूज़पेपर उसमें प्रकाशित करें ताकि ये जो समस्या है इसका जल्द से जल्द समाधान हो सके, ठीक है। ये लाइन लास्ट में आपको चिपका देना, कोई भी आपका Letter to Editor दे सब में चिपका दीजिएगा। और लास्ट में धन्यवाद दे दीजिएगा, थैंक यू। और लास्ट में क्या लिखने बोले थे, सिंसियरली, अगर लड़का है तो विराट, अन्य लड़की है तो निशा। तो यहाँ लड़का का नाम अलग दिया गया था ना, तरुण, तो लड़का लिख रहे हैं तो यहाँ तरुण लिखिएगा, लड़की लिख रही है तो तरुणा, ठीक है। अपना नाम मत लिखिएगा, यहाँ पे तरुण लिखिएगा लड़का में और यहाँ तरुणा, लड़की अगर है तो तरुणा। क्लियर हो गया, मतलब आपका मार्क्स यहाँ पे कंफर्म हो गया। चलिए इसको देखिए, मैंने यहाँ पे अपना पेन एंड पेपर से लिखा था, उसको अच्छे से समझाने के लिए किया था। ऐसे एग्जाम में लिखना है, गैप दे दे के, देखिए कहाँ गैप दिए हैं, ठीक है। हर एक जहाँ पे टॉपिक खत्म हो रहा है वहाँ के एक लाइन छोड़े, ऐसे आपको छोड़ के लिखना है तभी आपको मार्क्स मिलेगा। इसको आप लोग ना एक बार लिख लीजिएगा, ठीक है। अगर होगा तो मैं आपको इंस्टाग्राम में पर्सनली मैसेज कर दूंगा, ठीक है। इसको जिनको चाहिए होगा ले लीजिएगा अभी। चलिए आगे देखते हैं और एक लेटर, ये भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, ठीक है। यहाँ अपना एड्रेस डाल दीजिएगा, विराट और निशा दिया हुआ है। क्या दिक्कत है, क्लास टेन का स्टूडेंट है, इन लोगों का दिक्कत क्या है, इन लोगों का दिक्कत है क्या। Suppose you are Virat and Nisha students of class ten, ठीक है, स्कूल का नाम दे दिया है। आ, आप लोग क्या दिक्कत हो रहा है कि आने जाने में लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रहा है। आप ऐसे एरिया पे है जहाँ पे बस का काफ़ी ज़्यादा लोगों को दिक्कत है, ठीक है। तो कुछ भी चीज़ का दिक्कत हो सकता है। आप सबसे पहले अपना एड्रेस दे दिए, डेट दे दिए, ठीक है। उसके बाद लेटर इस आपका जो है यहाँ पे न्यूज़पेपर का नाम नहीं दिया है, तो आप अपने हिसाब से किसी भी न्यूज़पेपर का नाम दे दीजिए। जैसे द हिंदुस्तान टाइम्स हम दे दिए, कहाँ का है उनका एड्रेस दे दिए, रांची का हमको अगर याद है पिन कोड तो दे दीजिएगा। फिर सब्जेक्ट लिखते हैं, complaining about the lack of the bus facility in our area, फिर सर लिखेंगे। फिर मैंने जो लाइन कहा था वो चिपका दीजिएगा, through the esteem, through the columns of your esteemed newspaper I would like to draw attention concerning authorities towards few following lines for their kind consideration, ठीक है। फिर नाउ ए डेज वाला मैंने कहा था ये चिपका दीजिएगा।
अब सोचना आपको कि अगर गांव में बस नहीं आ रहा है या आपके एरिया में बस नहीं आ रहा है तो क्या-क्या दिक्कत हो सकता है। बहुत कुछ दिक्कत हो सकता है। लोग समय से जो है अपना जो गंतव्य स्थान है जहां आपको पहुंचना है वहां तक नहीं पहुंच पाएगा। बच्चे तो छोड़िए, जो एक दिन का रोजी रोटी जिन पर निर्भर है, जिनके पास अपना खुद का गाड़ी नहीं है, जैसे जो व्यापारी हो गए, ट्रेडर्स हो गए, जिनको दूर जाना आना रहता है, उन लोगों को दिक्कत होगा। जो फेरी वाला है यानी हॉकर्स है, उनको भी दिक्कत होगा। जो दिहाड़ी मजदूरी करते हैं, जो डेली मजदूरी करके कमाते हैं, परिवार को चलाते हैं, उन लोगों का आने जाने में दिक्कत होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट पेशेंट, जो पेशेंट्स हैं यानी जो मरीज है, उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा। अगर समय से वो मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं हो पाए तो वो गंभीर बीमार भी पड़ सकते हैं, उनका मृत्यु भी हो सकता है। तो ये सारा चीज़ आपको प्रॉब्लम तीन चार सोचना है और लिख देना है, ठीक है। They have wait for long time to catch the buses, और उन लोगों को क्या करना पड़ता है, काफ़ी लंबा समय इंतजार करना पड़ता है, जिसकी वजह से कभी-कभी उन लोग काम भी छूट जाता है। और ये ऊपर लाइन वाला लिखने के बाद, ये लाइन लिखने के बाद, ये लाइन तो मैंने कहा था कि आप जल्द से जल्द इसे प्रकाशित करें ताकि इस समस्या का समाधान जल्द से जल्द हो सके। ये ग्रीन लाइन आप लिख दीजिएगा। आप देखिए थैंकिंग your sincerely, last में विराट, लड़की है तो निशा, ठीक है, हो गया ये आप लोगों का क्लियर। तो इसको भी मैंने यहाँ पे जो है लिख दिया था, आप लोग उसको देख लीजिएगा। तो दोस्तों ये था Letter to Editor का पूरा फॉर्मेट। अब हम लोग जो है फटाफट से Letters to Editor से रिलेटेड जो आप लोग का एग्जाम में MCQ क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसको भी देख लेते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोगों को एक एक चीज बारीकी से समझ में आ गया और रिवीजन आपने अच्छे से कर लिया। अभी जस्ट आप लोग इस वीडियो को देखने के साथ ही अभी लिखने का प्रैक्टिस करके जाइए, क्योंकि सुनने से और देखने से काफी सारा चीज जो है नहीं हो पाता। उसको एक बार जो Notice Writing और लेटर राइटिंग है ना, वो लिखने का तरीका अच्छा है, ठीक है। तो इसलिए आप लोग जो है अच्छे से अभी कॉपी पेन निकालिए और लिखिए अभी एट the time. जितना पढ़ना था आप लोगों ने पढ़ लिया, अब लिखने का प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। यही आपका कलम वहां पे चलना चाहिए एग्जाम हॉल में। देखिएगा मेरा बात वहां पे आप लोग सुन लीजिए, यही आपका काम होने वाला। बहुत सारा बच्चा सुनते हैं, देखते हैं, लेकिन प्रैक्टिस ही नहीं करते हैं, जिसके वजह से सुन के भी गए, देख के भी वहां पेन ही नहीं चल पाता है। तो इसलिए आप लोग जस्ट इस वीडियो को देखने के साथ बिना देखे लिखिए और मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज कीजिए, देखिए सर हमने लिखा अभी, ठीक है। मैं देखना चाहता हूं कितने सारे बच्चे ने लिखा और मेरा बात को सुना है, तब मुझे लगेगा कि मैंने इतना दिन से जो मेहनत किया वा-, वाकई में इन लोगों ने भी मेहनत किया साथ में मिलके। ये बात हमेशा याद रखिएगा, लिखिएगा तो एग्जाम में आप लिख पाइएगा, मेरा ये दावा है, ठीक है। तो अभी जस्ट लिखिए इस वीडियो को देखने के साथ ही। आप चलिए फटाफट से MCQ क्वेश्चन को देख लेते हैं, उसके बाद आप लोग तुरंत लिखिए क्योंकि समय काफी कम है आपके पास, ठीक है। Notice भी लिख के भेजिए और लेटर राइटिंग भी आप लिख के भेजिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, letters to the dash comes under the formal letter. तो फॉर्मल लेटर में कौन आता है इसमें से? तो आप देखिए फ्रेंड को लिख रहे हैं तो वो तो इनफॉर्मल में आएगा, ये नहीं आएगा। पिताजी को भी लिख रहे हैं, नहीं आएगा। माँ को भी लिख रहे हैं, नहीं आएगा, क्योंकि ये सब मेरे सगे संबंधी और सगे संबंधी को जो लेटर लिखा जाता है वो इनफॉर्मल होता है, फॉर्मल नहीं होता है। फॉर्मल क्या होता है, अभी जस्ट हमने बताया, हेडमास्टर को लेटर लिख रहे हैं, एडिटर को लेटर लिख रहे हैं, ये फॉर्मल होता है। तो Letter to Editor जो होगा वो फॉर्मल लेटर है, ठीक है।
आगे देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया, आप लोग नीचे कमेंट भी कीजिएगा कि आपका कितना सही हो रहा है। What is the motive of writing a letter to the editor, क्या मोटिव रहता है एडिटर को लेटर लिखने का, क्या मकसद रहता है? टू रिक्वेस्ट करने का कि वो जो अपना लेटर, जो अपना न्यूज़पेपर है उसमें कुछ स्पेस दे हमारा न्यूज़ को छापने के लिए या हमारे समस्याओं को छापने के लिए, ताकि जो संबंधित जो विभाग है वहां तक ये संदेश पहुंचे और हमारा समस्या का जल्द से जल्द सम-, समाधान हो सके। तो request him to give some space to your letter in, in him paper, ठीक है, उनके प-, पेपर पे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछा है 3 नंबर पे, which of the following is not component of a letter to editor. तो क्या कंपोनेंट नहीं है Letter to Editor का? तो यहाँ पे 3 नंबर का जो है क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, टाइटल और हेडिंग। टाइटल और हेडिंग जो है हम लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं Letter to Editor में। सैल्यूटेशन का इस्तेमाल करते हैं, डेट भी लिखते हैं, सिग्नेचर भी लिखते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। नॉट पूछा है तो टाइटल होगा, ठीक है। टाइटल अभी जस्ट हम लोगों ने प्रैक्टिस किया था, किसमें टाइटल लिखे थे बताइए तो? Notice Writing में भी था और Note Making में भी हम लोगों ने टाइटल का काम किया था, है ना। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर 4 में। Letter to the editor generally starts with, तो Letter to Editor कहां से स्टार्ट करते हैं हम लोग? सेंडर्स एड्रेस के साथ। पहले सेंडर्स एड्रेस लिखते हैं, ठीक है, और बाद में हम लोग जो है लिखते हैं क्या, रिसीवर्स एड्रेस को। सेंडर्स एड्रेस ही सबसे पहले लिखा जाता है, इसलिए मैंने फॉर्मेट आप लोगों को पहले ही बता दिया, ठीक है। जिन्होंने फॉर्मेट को देखा है उनको अच्छे से याद हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्या पूछा है, where date is placed in the letter to editor, ठीक है। तो डेट को हमेशा कहाँ लिखते हैं? तो डेट को हमेशा जस्ट मैंने बताया, जैसे सेंडर्स का एड्रेस खत्म होता है, मतलब मेरा पता खत्म होता है, उसके जस्ट नीचे ही जो हम लोग लिखते हैं क्या, रिसीवर्स का एड्रेस को, ठीक है, ये सॉरी डेट को, Letter to the Editor का डेट को। तो देखिए पहले लिखते हैं सेंडर्स एड्रेस, फिर लिखते हैं रिसीवर, फिर लिखते हैं डेट और फिर लिखते हैं रिसीवर एड्रेस। बताए थे ना आप लोग को। तो पहले सेंडर्स का एड्रेस लिखते हैं, जैसे हाउस नंबर जो था दिया हुआ, उसके बाद फिर, अ, रांची लिखे, उसके बाद फिर हमने डेट लिखा, फिर उसके बाद न्यूज़पेपर वाले का एड्रेस लिखा, है ना, तो रिसीवर का एड्रेस। तो सेंडर्स एड्रेस और रिसीवर का एड्रेस के बीच में होता है क्या, डेट। तो यहाँ पे in between senders address and receivers address जो होगा करेक्ट आंसर होगा, option number C is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Uh, which of this is the right format of writing date, uh, in letters to editor? तो अभी जस्ट कोई भी बच्चे देखेंगे तो फटाक से लगा देंगे, option number D is the correct answer. Question number 7 देख सकते हैं क्या पूछा गया, which of the following is the most suitable salutation for letters to editor, कौन सबसे अच्छा रहता है? तो हम लोग या तो सर लिखते हैं, अगर मैडम है तो मैडम, जस्ट आप लोगों को बताया अभी, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 8 देख सकते हैं और ये लास्ट क्वेश्चन है आज का। In the formal letter to the editor complimentary close should be, कैसा होना चाहिए? या तो योर्स ट्रूली, योर फेथफुली या योर्स सिंसियरली, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो होगा दोनों ही करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये एकदम था आप लोगों का फॉर्मेट के हिसाब से एग्जाम से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस मैंने करा दिया। तो अब आप लोग का एग्जाम का तैयारी अच्छे से होना चाहिए। और एक चीज याद रखिएगा जाते जाते, जब भी आपका MCQ क्वेश्चन होगा ना तो उसको एग्जाम में, जैसे ये बी सी सही है तो सी लिखेंगे, और सी लिख के मत छोड़ दीजिएगा कॉपी पे, यहाँ लिखिएगा सी में जो पूरा लिखा है वो लिखिएगा। आप लोग को बोल ही दिया गया था पेपर के माध्यम से कि आप लोग को पूरा लिखना है, ऑप्शन सी, और इस तरह से पूरा लिखिएगा। ऑप्शन सी लिखने के साथ ऐसे लिखिएगा आंसर जब लिखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर क्या होगा? सी होगा, बोथ ए एंड बी। ये सही तरीका का है एग्जाम में कॉपी MCQ लिखने का, ठीक है। जो बोर्ड का कॉपी हम लोग चेक करने जाते हैं तो ऐसे ही चेक करते हैं कौन कौन सा बच्चा लिखा है। तो बहुत सारे बच्चे सी लिखते हैं, बी लिखते हैं, ऐसे लिख के मत आइएगा, पूरा लिखिएगा। ऑप्शन सी भी लिखिएगा, क्वेश्चन नंबर दीजिएगा पहले, फिर आंसर लिखिएगा, फिर जो आंसर है आपको वो पूरा लिख दीजिएगा, ऑप्शन सी और बोथ ए एंड बी लिखा है तो हम बोथ ए एंड बी लिखेंगे, ठीक है, पूरा लिखिएगा। ये सही फॉर्मेट है, इसी फॉर्मेट पे आपको लिख के आना, तब आपको फुल मार्क्स मिलेगा, नहीं तो मिलेगा नहीं, ठीक है। आप लोग जाके इंग्लिश का प्लेलिस्ट को एक बार पूरा अच्छे से देख लीजिए, अच्छे से तैयारी कीजिए और लिखने का कोशिश करिए, ठीक है। और एग्जाम देने जाने से पहले 300 MCQ वाला क्वेश्चन को एक बार जरूर करके जाइएगा, ठीक है। और एक बार सब्जेक्टिव सारे क्वेश्चंस को भी अच्छे से करके जाइए। और इसके बाद प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन को भी अपलोड किया जा रहा है, उसको भी अच्छे से एक बार देख के चला जाइएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं आप लोगों को एक एक चीज अच्छे समझ में आया होगा। वीडियो काफी लंबा हुआ है, लेकिन आप लोग कुछ नया सीख के जा रहे हैं, कुछ नया सीखे हैं तो जरूर नीचे कमेंट करके लाइक शेयर एंड कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ। आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा आप लोग इसके बाद कौन सा एग्जाम का तैयारी चा-, करना चाहते हैं, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।